नमस्कार, एक बार फिर स्वागत है NARENDRA PAKKAD के साथ pakkad News में। और कैमरे पर RAJEEV जी बने हुए हैं। हमें आ, ऐसा मतलब यहाँ पर जानकारी मिली है कि यहाँ पर कोई सुसाइड करने जा रहा है। और चलिए फिर देखते हैं आखिर मतलब क्या सीन है और कौन मतलब व्यक्ति है जो मतलब ये सुसाइड मतलब करने की यहाँ पर सोच रहा है। तो आज हमारी टीम न, pakkad News की टीम यहाँ पर ये वीरान जंगल न पड़ता है तो यहाँ पर मतलब आई हुई है। तो चलिए फिर देख लेते हैं आखिर कौन है जो मतलब ये सुसाइड करने जा रहा है। तो थोड़ा चल के ज़रा देखते हैं और उसे ढूँढने की कोशिश करेंगे कि आखिर मतलब कौन है जो सुसाइड करने जा रहा है और उसके साथ में क्या मतलब हादसा हुआ है जो वो अपनी जान देने की सोच रहा है। तो चलिए फिर ये यहाँ पर ज़रा दिखाइए, यहाँ पर ये कोई है और ये कोई न, जो है शायद मतलब यही हो सकता है। तो चलिए फिर उससे मतलब देखते हैं, ये कुछ मतलब फंदा वगैरह भी कुछ उसने बना रखा है और यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे ये फंदा बनाने की। चलिए इसे पकड़ते हैं, आखिर मतलब ये क्या मतलब करने की कोशिश कर रहा है। और ज़रा एक मिनट माइक पकड़िए, ये उसने फंदा डाल लिया है।
अरे मुझे मर जाने दो, मैं कुछ नहीं करूँगा भाई, उसने मुझे ब्लैकमेल किया है।
ये ये व्यक्ति जो है ये यहाँ पर ज़रा दिखाइए, ये ये फंदा मतलब इसने बना लिया था, लेकिन pakkad News की टीम ने इसे रोक लिया है। और पूछते हैं आखिर मतलब क्या मतलब इसके साथ में हादसा हुआ है, क्या मतलब इसके साथ में घटना हुई है जो ये जो फांसी लगाने की कोशिश कर रहा था। तो चलिए फिर बात करते हैं। ये बताइए कि तुम्हारे साथ में आखिर क्या मतलब हादसा हुआ जो तुम इतना बड़ा ये कदम उठा रहे हो।
अरे मैं फेसबुक चला रहा था, एक लड़की उधर से कॉल कर रही मेरे पास।
हाँ। अच्छा।
दो <clears throat> एक दिन दो तीन बार कॉल किया, मैंने मना कर दिया, मैं शादीशुदा हूँ।
हाँ हाँ।
फिर वो दोबारा दोबारा फ़ोन कर रही, मैंने फ़ोन स्विच ऑफ कर लिया एक रात के लिए। दोबारा खोला तो उसने फिर वही <clears throat> चालू कर दी।
हाँ।
फिर उस वो मेरे साथ बहुत कहती रही कि ये है वो है तुम्हारे साथ, तुम्हें ये करूँगी वो करूँगी। फिर उसने मेरा ए, अपना पोस्ट दिखाया पूरा, फिर वीडियो मेरी बना ली पूरी।
अच्छा ठीक है।
उसने वीडियो बना ली, फिर उस वो मुझे ब्लैकमेल करने लगी।
ठीक।
फिर बोली, धमकी दे रही थी कि मैं
ठीक है। वीडियो मतलब किस तरीके की बना ली, मतलब ना वीडियो कैसे मतलब व्हाट्सएप पे बनाई थी?
हाँ सर।
ना व्हाट्सएप पे मतलब ये वीडियो बनाई थी और उसने मतलब रिकॉर्ड कर लिया होगा स्क्रीन रिकॉर्डर से।
जी जी जी।
अच्छा अच्छा, फिर उसके बाद में क्या हुआ?
उसने मुझे धमकी देना चालू की।
ठीक है।
कह रही कि तुम्हें तुम्हें ये तुम्हारी वीडियो फेसबुक पे और यूट्यूब पे अपलोड कर दूंगी।
अच्छा अच्छा, ठीक है।
फिर कह रही तुम्हारे पुलिस जाएगी घर पे।
अच्छा।
और तुम्हें सज़ा भी हो जाएगी। इस चक्कर में फिर मैंने ये काम करना चाहा कि मैं नहीं रहूँगा तो फिर कुछ आगे बात ही नहीं बढ़ेगी।
तो जैसा कि आप देख पा रहे होंगे ये व्यक्ति जो हैं ये सुसाइड करने जा रहे थे। हम लोगों ने यहाँ पर इन्हें रोक लिया है और थोड़ा सा अगर देर अगर हो जाती तो शायद मतलब कोई और घटना भी मतलब हो सकती थी। तो इनके साथ में एक घटना हुई है, एक कोई लड़की जो थी वो उससे इन इनकी मतलब बातचीत हुई, उसने मतलब कॉल की हो या फिर इन्होंने की हो। हाँ, तुमने कॉल की थी?
उधर से ही मेरे पास आई थी।
अच्छा, उधर से ही कॉल आई थी, फिर उसके बाद में व्हाट्सएप पे उसने स्क्रीन रिकॉर्डर से अच्छा अच्छा।
नंबर भी दिया था अपना। अपना नंबर भी दिया था मेरे लिए कि इस पे व्हाट्सअप है, इस पे आईडी निकालो। तो मैंने चेक किया, तब तक उधर से आ गई कॉल मेरे पास।
अच्छा अच्छा, जब तक मतलब उधर से कॉल आ गई और उसने स्क्रीन रिकॉर्डर से रिकॉर्ड कर लिया, ठीक है। फिर इन्हें ये लगातार मतलब धमकी दे दे रही है कि आ, हम हम जो है ये फेसबुक पे या you YouTube पे ये अपलोड कर देंगे और आप पे एफआईआर होगी।
धमकी देती रही है।
तो मतलब फिर मतलब क्या मतलब उसकी डिमांड वगैरह थी?
वो मुझसे पैसे मांगती रही, मैंने उसे रुपए भी डाल दिए उसके अकाउंट में। ये मेरे पास उसका वो है,
अच्छा। अच्छा अच्छा, हाँ दिखाइए।
ये है देखो जी, मैंने उसका अकाउंट डाल नंबर डाला था उसका, ये फ़ोटो भी है मेरे पास।
अच्छा, फ़ोटो भी अपना दिया है उसने।
अभी देखो अपना नहीं, मैं जिसका उसके अकाउंट में पैसे डाले थे वो है।
अच्छा अच्छा, अकाउंट में जो पैसे डाले थे कितने डाले थे?
छः हज़ार रुपये डाले थे। एक स्क्रीनशॉट ले वो ले नहीं पाए।
अच्छा।
ये है एक सौ पचास।
दिखाइए। ये एक सौ पचास रुपये के करीब है और इस ये पित्तू लाल पित्तू लाल मतलब कोई है और उसका नंबर जो है nine six seven zero three four five four two seven है।
दो बार में डाले इतने इतने।
ये मतलब उसका शायद पेटीएम नंबर होगा, ठीक है। तो इस पे इन्होंने मतलब ये पैसे भी डाल दिए। फिर मतलब फिर क्या मतलब तो और मतलब फिर मतलब क्या मतलब आपने पेमेंट मतलब उसे डाल दिया फिर?
फिर भी वो दोबारा कह रहा है और डालो, फेसबुक वालों को भी डालो, मैं यूट्यूब वालों ने ले लिए दस छः हज़ार रुपये, फिर कह रहे हैं फेसबुक वालों के लिए भी डालो।
हाँ। नहीं, फे यूट्यूब वाले कहाँ से ले लेंगे? यूट्यूब वाले थोड़ी मतलब फ़ोन करते हैं, कोई मतलब फ्रॉडी व्यक्ति होगा ना।
वो कुछ भी हो मुझे नहीं पता। उन्होंने मेरे पास फ़ोन किया कि वो अपना आईडी नंबर दिया, बोले इस नंबर पे डाल दो।
अच्छा। ठीक है। ठीक है, आपने मतलब वो पेमेंट डाल दिया, फिर मतलब वो दोबारा मतलब फिर मांगने लगा।
ये उनके खाते डाल दिए। हाँ दोबारा।
तो जितने भी ये साथी मतलब देख रहे हैं कि इनके साथ में इस तरीके का ये हादसा मतलब हुआ है, ये सोशल मीडिया पर इसी तरीके के ये बहुत मतलब बहुत लोगों के हादसे मतलब होते रहते हैं आए दिन। और ये एक तरीके से ये पूरी इन लोगों की ये फ्रॉड मतलब जो पूरी टीम होती है वो ये वाक्या को अंजाम देती है और इन जैसे मतलब भाई लोग न उस चक्कर में, उस चंगुल में फंस जाते हैं। होता क्या है सीन उसमें कि जैसे फेसबुक होता है या मतलब ट्विटर है, इंस्टा instagram वगैरह, ये जितने भी सोशल मीडिया प्लेटफार्म हैं, वो वहाँ पर कुछ मतलब लेडीज़ या फिर जेंट्स भी हो सकते हैं उसमें। आ, मतलब पता नहीं होता है कि ये जेंट्स हैं या फिर लेडीज़। बहरहाल मतलब वो न, उनकी प्रोफाइल पर लेडीज़ मतलब फ़ोटो लगी होती है। अब ये नई उम्र के ये लोग न, क्या करते हैं, वो लाइक करते हैं, उससे मतलब चैटिंग मतलब शुरू कर देते हैं। फिर वो न, न, फिर न, इस तरीके की मतलब वो कहती है कि तो हम जो हैं हमारे साथ में मतलब ऐसा गंदा काम करेंगे आप। अब वो ये ये लोग मतलब वो चंगुल में फंस जाते हैं। फिर वो व्हाट्सएप पे बात करते हैं और फिर वो न उनकी न स्क्रीन रिकॉर्डर से रिकॉर्ड मतलब कर लिया जाता और वीडियो बना के फिर इन लोगों को न डराया धमकाया जाता कि न आप पे मतलब ये कार्रवाई होगी, वो कार्रवाई होगी, फेसबुक पे अपलोड कर दी जाएगी, यूट्यूब पे अपलोड कर दी जाएगी। तो इस तरीके से ये फ्रॉड करके और इन लोगों से इस...
बार बार धमकी दे रहा था मुझे।
अच्छा अच्छा, बार बार धमकी भी दे रहा था।
धम हाँ।
अच्छा, क्या कह रहा था?
कि तुम्हें जेल जेल में एक साल एक साल ये वो एक लाख रुपए का जुर्माना देना पड़ेगा और आपको उम्र कैद भी हो जाएगी।
हाँ। अच्छा अच्छा, यानी इस तरीके से ये लोग मतलब इसलिए डर पाते हैं ताकि मतलब ये चक्कर में पड़ जाएं और पेमेंट ना कर दें।
हाँ।
तो एक चीज़ और बताइए, उसने दोबारा कितने की डिमांड की थी?
दोबारा की पाँच हज़ार रुपये की।
पाँच हज़ार रुपये की दोबारा मतलब डिमांड की। वो तो डिमांड बढ़ती जाती भाई, इन लोगों का यही धंधा होता है। लेकिन तुम लोगों को ऐसा कदम नहीं उठाना चाहिए कि इस तरीके से अपनी जान दे दो, अपना पैसा दूसरे के खाते में ट्रांसफ़र करवा दो, ये एक गलत है। तो जितने भी ये भाई लोग मतलब देख रहे हैं, ये वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। ये हादसा किसी के भी साथ हो सकता है, आप इनके चंगुल में ना पड़ें। और इस तरीके का ये पूरा रैकेट है, पूरा रैकेट है जिसे आज pakkad news की टीम उसे एक्सपोज कर रही है, समझे। ये अधिकतर ये लोग फेसबुक पे बहुत फैले हुए हैं, फेसबुक पे इतना फैला हुए हैं कि लगातार आपसे कांटेक्ट करेंगे। अब लड़की का फ़ोटो या लेडीज़ का फ़ोटो जब वो कोई जेंट्स देखेगा तो वो उससे मतलब चैटिंग चैटिंग शुरू हो जाती है। और इसमें थोड़ी सी गलती तुम्हारी भी है। क्या गलती है? गलती मानते हो अपनी?
जी हाँ।
<clears throat> क्या गलती है?
पहले उनने मुझे अपना नंबर दिया, बोले हम हम आपसे बात करना चाहते हैं।
अच्छा ठीक है।
फिर उसने मुझे दो तीन बार फ़ोन किया और ऐसी कहती रही। मैंने उसको बोल भी दिया कि मैं शादीशुदा हूँ और ये बात अच्छी नहीं।
हाँ।
उसने मुझे इतना वो कर दिया, इतना टेम्परेज वो किया टॉर्चर कि मैं अपने आप को रोक नहीं पाया।
हाँ। हाँ।
फिर
आप ये बताओ कि जो भी हो गया तो ये सभी जितने भी ये देख रहे हैं, ये एक तरीके से मैसेज है कि जो इनके साथ में ये न कोई आ, आ, कोई ये स्क्रिप्ट वाली वीडियो नहीं है, ये रियल है, रियल पर्सन है। इनके साथ में वास्तव में वाकई हादसा हुआ है और सारे प्रूफ इनके पास हैं और ये सुसाइड करने जा रहे थे तो न, न pakkad News ने इन्हें रोका है और इन्हें समझाने की कोशिश कर रहा है कि ये मतलब ये गलत है, ये भी एक काम जो है सुसाइड करना ये भी गलत है और अपने संविधान के भी ख़िलाफ़ है। ठीक है, इससे कोई भी मतलब नहीं होता है। दंड तो उन लोगों को मिलना चाहिए जे जो लोग ये इस तरीके का ये धंधा मतलब ये फैला के रखा है और इस तरीके से लोगों को ठगा जा रहा है और जो भी है जैसा भी, तो फ़िलहाल मतलब आप लाइव देख रहे हैं कि इनके साथ में ये हादसा हुआ है, किसी के भी साथ में ऐसा ना हो, इसलिए थोड़ा सा मतलब ध्यान सतर्कता रखिए। सोशल मीडिया का सही इस्तेमाल कीजिए, गलत इस्तेमाल मत कीजिए। तो एक चीज़ बताइए, अब आप समाज से इतने लोग आपको मतलब देख रहे हैं, आप उनसे क्या हेल्प चाहते हैं?
उनसे हेल्प क्या चाहते, यही चाह रहे हैं कि जैसे मेरे साथ हुआ है, आप भाई साहब आप भी ऐसा ना करें। और और क्या है, जिस जो जिसने मेरे साथ ऐसा किया उसे दंड मिलना चाहिए।
हाँ, तो ये दंड इन लोगों के सभी ये फेक अकाउंट होते हैं, फेसबुक आईडी भी मतलब फे, न, फेक बनी हुई होती है, फ़ोटो भी उनका कोई रियल नहीं होता, नंबर भी किसी और आधार से मतलब लिया हुआ होता है, तो उन्हें पकड़ना तो भाई नामुमकिन ही है एक तरीके से। लेकिन जब ये दबाव पड़ता है तो ये अपना पुराना वाला अकाउंट बंद करके और दूसरा मतलब ये फिर मतलब बना लेते हैं। ये पूरा एक रैकेट है और बहुत तगड़ा मतलब ये धंधा चल रहा है। तो न, न साइबर क्राइम को भी थोड़ा मतलब ये ध्यान देना चाहिए इस चीज़ पे कि इस तरीके के ये हादसे मतलब आए दिन होते हैं और उसे रोकने की कोशिश करना चाहिए। फेसबुक पे या सोशल मीडिया पे कोई भी अगर अकाउंट अगर बनाए तो उसकी पर्सनल मतलब आईडी से ही वेरीफाई करके तभी मतलब वो अप्रूव करें, और नहीं तो ये ऐसे तो मतलब हाथ से मतलब आए दिन होते ही रहेंगे। तो थोड़ा मतलब साइबर क्राइम को भी थोड़ा अलर्ट होना चाहिए कि इस तरीके से ये हमारे पास लाइव ये बैठे हुए हैं और ये अगर शायद अगर हम ना अगर नहीं आते तो ये शायद मतलब कोई अपने साथ में हादसा मतलब कर सकते थे। तो एक चीज़ बताइए, अब आप जैसे मान लिया जो उसने धमकी दी तो आप मतलब क्या चाहते हैं कि उन्हें दंड मिलना चाहिए और आप आप जो हैं आगे से कभी मतलब ऐसे इन लोगों के चक्कर में तो नहीं पड़ेंगे?
अब नहीं इनके चक्कर में पड़ेंगे, उन्हें दंड मिलना चाहिए।
अच्छा, तो अब ये सुसाइड वगैरह का तो नहीं कभी सोचेंगे?
अब कुछ नहीं करेंगे कभी आगे आगे।
हाँ, तो बहुत बहुत आपका धन्यवाद। आप देख रहे थे pakkad News NARENDRA PAKKAD के साथ और कैमरे पर RAJEEV जी लगातार बने हुए थे। तो अगली वीडियो में फिर मिलते हैं, जब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।